नमस्कार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है BHU वाले The Historika के इस चैनल पे। मैं बसंत, इससे पहले कि वीडियो को शुरू करूं मैं बता दूं आपको कि पेट यानी post graduation programme PG entrance test BHU के लिए एक नई अपडेट आई है और वो अपडेट ये है कि आप लोगों को 30 तारीख से, ठीक है ना, 30 तारीख 30 अगस्त तक आप क्या कर सकते हैं ये देख लीजिए। 30 अगस्त 2023 ग्यारह बज के उनसठ मिनट रात तक आप अपने जो प्रेफरेंस एंट्री है उसको आप सुधार सकते हैं। जिन भी बच्चों का लिस्ट दिया हुआ है प्लीज जाकर के सुधारिए, क्योंकि कहीं ना कहीं रिजल्ट आने में ये भी एक मेजर कारण है। आखिर असली कारण क्या है वो हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं और कौन है इसके पीछे, क्या मैं हूं इसके पीछे, इसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, एक नया अपडेट आया था, सोचा आप, आप लोगों को जानकारी दे दूं। चलिए आइए हम समझते हैं थोड़ा सा कि कौन है इस रिजल्ट के लेट के पीछे और किन की वजह से ये लेट जो है वो हो रहा है। ठीक है, तो ये सारी बातें हम आज के इस वीडियो में समझने वाले हैं, तो प्लीज धैर्य बना करके थोड़ा सा सुन लीजिएगा। आपका रिजल्ट इस वजह से नहीं आ रहा है, ये हमारे आज की टाइटल थी। ठीक है, टाइटल का अर्थ कुछ होता है और देखिए समझिए इस बात को कि BHU ने रिजल्ट आने से पहले, आंसर की आने से पहले ही पेमेंट कराया। ठीक है, पेमेंट कराया और इनकी इच्छा थी कि हम क्या करेंगे कि हर यूनिवर्सिटी से सबसे पहले जो है वो एडमिशन करा लेंगे, लेकिन ठीक हुआ उल्टा। अभी तक लगभग सारी यूनिवर्सिटी, चाहे वो डीयू हो, चाहे जेएनयू हो, चाहे आपका और भी बाकी सारी यूनिवर्सिटी, छोटी मोटी लप्पू वाली जो यूनिवर्सिटी है, एचएनबीजीयू हुआ, बीबीएयू हुआ, ये सारी यूनिवर्सिटीज तो वर्षों पहले जो है वो एडमिशन करा चुकी है। कई में क्लासेस भी शुरू हो गई हैं, एयू का तो बहुत पहले हो गया है। अभी दो यूनिवर्सिटीज बची हुई हैं, एक का नाम है BHU और दूसरे का नाम है एचसीयू। ये दो यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं, बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं जिनका अभी रिजल्ट नहीं आया है। बी एच सी यू का मैं मान सकता हूं कि उनका जो प्रक्रिया है वो काफी लेट चला था, लेकिन BHU का क्यों लेट हो रहा है इसके बारे में हम थोड़ा बातचीत करेंगे। BHU अभी पिछले दिनों बहुत दिनों से लटका रहा है, तरह तरह की अपनी दलीलें दे रहा है, कह रहा है कि भाई साहब डेटा मिसमैच हो, मिसमैच हो गया है, डाटा मिसमैच हुआ है। दूसरी बार कह रहा है कि प्रेफरेंस एंट्री गलत भरे गए हैं। भाई साहब ये हमें नहीं समझ में आ रहा है, ये उल्लू बनाया जा रहा है। उल्लू क्यों बनाया जा रहा है और इसके पीछे कारण कौन है? तो इसके पीछे कारण है ये व्यक्ति, ठीक है, यानी मैं। क्यों? क्योंकि मैं पढ़ रहा हूं अभी M A first, M A first year में, जो कि मेरा सेकंड सेम है, एम ए सेकंड सेम है मेरा, सेकंड सेम, और मैं अभी दे रहा हूं अपना सेकंड सेम का एग्जाम, सेमेस्टर एग्जाम दे रहा हूं। ठीक है, अब किस तरह की चीजें हुई थोड़ा सा अंदरूनी बात आप समझेंगे तो BHU के बारे में अच्छा समझ पाएंगे, बहुत बोरियत नहीं लग रही होगी, ऐसी मैं आशा करता हूं।
सेकेंड सेम का होता यह है कि हमें 16 तारीख को 16 अगस्त को ये अपडेट दिया जाता है कि आपको 23 तारीख से एग्जाम देना है, जबकि हमारे कई टेस्ट वगैरह, कई सिलेबस पूरा नहीं हुआ था, लेकिन 23 अगस्त से हम एग्जाम दे रहे होते हैं। 23 अगस्त से लेकर के 31 अगस्त तक, यानी अभी 31 अगस्त तक हमारे एग्जाम चलेंगे, लास्ट हमारा एग्जाम 31 अगस्त को है। ये मेरे जीवन का बीएचयू का सबसे छोटा एग्जाम होगा जब मैं इतनी फास्ट सारी चीजें कर रहा होऊँगा। और साथ ही साथ ये जो चीजें आपके साथ जो हो रही हैं ना, ये इंटरलिंक्ड हैं सेमेस्टर एग्जाम से। क्यों? क्योंकि जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि पीजी की जितनी भी डिटेल्स होनी है वो सारी कहां से होनी है, डिपार्टमेंट से होनी है भाई साहब। और डिपार्टमेंट क्या करा रहा है, मेरे एग्जाम्स करा रहा है, ठीक। तो मेरे एग्जाम की वजह से, सेमेस्टर के एग्जाम की वजह से कहीं ना कहीं ऐसा माना जा सकता है कि आपका रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो फाइनली क्या रिजल्ट निकलता है कि मैंने रोक रखा है आपका रिजल्ट। बात आ गई समझ में? तो इस तरह से कुल मिला के बात कंक्लूजन ये है कि थर्टी फर्स्ट को, थर्टी फर्स्ट को मेरे एग्जाम खत्म होंगे। ये मैं हिस्ट्री की बता रहा हूं, लगभग पॉलिटिकल और वगैरह की खत्म हो गई है, तो हो सकता है आप लोगों का थोड़ा पहले आ जाए। थर्टी फर्स्ट को हिस्ट्री का खत्म हो रहा है, साइंस वगैरह के भी लगभग यही डेट्स है, थर्टी फर्स्ट को लगभग ऑलमोस्ट सबका खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये डेडलाइन दिया गया था हमारे डिपार्टमेंट को कि थर्टी फर्स्ट तक आपको खत्म करना है एनी how. तो फिर थर्टी फर्स्ट के बाद अब आपको आता है एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, ऑलमोस्ट ऐसे चांसेस है। देखिए मेन चीज क्या है ना कि जो लोग ज्ञानी बन के आते हैं और पीछे में नीचे से कमेंट कर देते हैं कि आप लोगों को केवल व्यूज के लिए वीडियोस बनाने होते हैं या कुछ भी चीजें जो फालतू की चीजें जो आप लोग कमेंट करते हैं, आप इस चीज को समझिए कि हमारा भी ये गेस होता है, ठीक है ना। हम कोई बीएचयू, आप इतनी बड़ी संस्था होकर के वो लेट कर सकती है, अपने बात से पीछे हट सकती है, तो आप फिर हमें कैसे ब्लेम कर सकते हैं। आपको अपडेटेड जानकारियां भी चाहिए, जो जानकारियां हम दे गेस करके दे या फिर अंदरूनी जानकारी लेकर के दे, उसको फिर आप कोसने लगते हैं बाद में उस वीडियो को देख करके, ठीक है ना, कि सर दो तारीख तो बोला था आपने लेकिन रिजल्ट नहीं आया, ठीक। एक अनुमान होता है, अनुमान मेरा क्या कहता है कि एक तारीख को ऐसी उम्मीद है कि जो वेरिफिकेशन का काम है वो शुरू हो जाएगा आप लोगों का, और आने वाले लगभग दो या तीन तारीख को, ठीक है, ऐसा मान सकते हैं दो या तीन, हो सकता है कि पहले भी आ जाए भाई। इस इसके पीछे अगर पिछली बार वाला रिजल्ट मतलब पिछली बार वाला तरीका अगर नहीं अपनाते हैं ये लोग, जैसे पिछली बार क्या हुआ था, कई बच्चे पूछ भी रहे थे तो बता देता हूं, पीजी लेवल पे आप लोगों की जो एडमिशन कमेटी है वो बैठी थी, लगभग तीन से चार लोगों की होती है। ये लोग क्या करते हैं, सुबह से बैठ करके शाम तक लगभग पर डे पचास लोगों का वेरिफिकेशन करते हैं। वेरिफिकेशन में क्या होता है कि आपके जो रिजल्ट है, नेम है और सारी चीजें हैं, वो सारी चीजें चेक की जाती हैं, और उसके बाद आपको फर्स्ट कट ऑफ निकाला जाता है। जिस दिन ही 120 मतलब जितनी सीटें हैं आपकी उतनी वेरिफिकेशन हो जाती है। उसके बाद कट ऑफ निकाला जाएगा। कट ऑफ निकालने के बाद जिन भी बच्चों का है वो पेमेंट लिंक चली जाएगी, उन बच्चों को 24 घंटे का समय दिया जाएगा। 24 घंटे बाद फिर से अगले दिन जो ये वेरीफाई करेंगे, अगले मान लीजिए 30 40 50 जो भी, तो उन लोगों को फिर पेमेंट लिंक भेजी जाएगी और सेकंड कट ऑफ आएगा, थर्ड कट ऑफ आएगा, इसी तरह से कट ऑफ जो है वो यानी पेमेंट लिंक आप लोगों को जाती रहेगी। तो इस तरह की कुछ प्रक्रिया पिछली बार अपनाई गई थी, लेकिन इस बार आ, कुछ अलग हुआ है। एक पीडीएफ में, जैसे यूजी में एक पीडीएफ में कट ऑफ लिस्ट जारी की गई थी, कट ऑफ लिस्ट एक पीडीएफ में सेंट्रल लेवल पे जारी हुई थी, सेंट्रल ऑफिस से। तो इस बार क्या होगा, मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद तो नहीं, लेकिन फिर भी मैं बहुत ज्यादा श्योर हूं कि डिपार्टमेंट से अगर होने वाला है तो सेम वही प्रक्रिया अपनी अपनाई जाएगी जो कि पिछली बार अपनाई गई थी। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, बस ये हिंट देते हुए कि इकतीस तारीख को हमारा सेमेस्टर खत्म हो रहा है और उसके बाद ही आपके रिजल्ट आने की संभावना है। बाकी अखबारों में क्या लिख रहा है, किसने क्या कहा, इस विषयों पर बहुत ज्यादा ध्यान आप नहीं देंगे तो ज्यादा समस्या से मुक्त रह पाएंगे। अपना काम करिए, बाकी चीजें जो ध्यान दे सकते हैं यार वो आप अगर करेंगे तो ज्यादा बेहतर हो पाएगा, क्योंकि ये लोग क्या ही कहें, कितना गाली दे सकते हैं मन ही मन, लेकिन कुछ होने वाला नहीं है। एक संस्था ऐसी है जो अब एकदम अपने अपने अंतिम स्वरूप में है, इन इनका मतलब भ्रष्ट होने का अब अब कोई चारा बचा नहीं, अब कोई स्तर बचा नहीं है। करने दीजिए जो ये कर रहे हैं। आप लोग अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए, शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा।